नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study wire में। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं environment pedagogy का लेक्चर नंबर थ्री। environment pedagogy के हमने दो लेक्चर्स ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, तो अगर जिन मित्रों ने उन लेक्चर्स को नहीं देखा है तो सबसे पहले आप उनको देख लीजिए, ठीक है। हम यहाँ पर भी ट्वेंटी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, पेडागॉजी में कैसे क्वेश्चंस आते हैं उन पर हम बात यहाँ पर करेंगे, ठीक है। चलिए हमारे सेशन की बात करते हैं। सेशन का जो पहला क्वेश्चन है उसकी बात हम यहाँ पर करते हैं। ओके फ्रेंड्स, यह है प्रश्न नंबर एक, निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की एक अवधारणा नहीं है? ठीक है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण की एक अवधारणा नहीं है? ठीक है, पर्यावरण अध्ययन की एक अवधारणा नहीं है। इसी टाइप से क्वेश्चंस आते हैं, थोड़े बड़े आते हैं, मतलब हमें क्या करना पड़ता है, समझना पड़ता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की एक अवधारणा नहीं है पूछा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए, बालक अपने जीवन में पर्यावरण के महत्व को आत्मसात कर सके, इसके लिए आवश्यक है कि इससे संबंधित शिक्षा को प्राथमिक स्तर के पाठ्यक्रम में ही शामिल किया जाए। तो ये जो है ये बिल्कुल सही बात है, मतलब ये अवधारणा है, ठीक है, क्योंकि एन सी एफ जीरो पाँच ने भी यह बोला गया है कि जो बालक है, बालक का जो प्राथमिक स्तर है, प्राथमिक स्तर से ही पर्यावरण विषय को अनिवार्य विषय के रूप में लागू किया जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर भी यही बात की गई है, तो मतलब ये हमारी क्या है, अवधारणा है, हमें नहीं है वाली पूछा गया है, ठीक है। अगर हम ऑप्शन नंबर बी की बात करते हैं तो पर्यावरण शिक्षा निरंतर चलने वाली प्रक्रिया तथा प्राथमिक स्तर से ही इसका शिक्षण आवश्यक है, तो ये अवधारणा भी सही है, ठीक है, ये अवधारणा भी सही है। निरंतर चलने वाली भी पर्यावरण से हम कंटिन्यू कुछ ना कुछ सीखते ही हैं। जब से हमारा जन्म होता है तो तब से लेकर तो मृत्यु तक के हम हमारे सबसे ज़्यादा अगर कोई चीज़ सीखते हैं तो हम हमारे पर्यावरण से सीखते हैं, ठीक है। और बहुत से मनोवैज्ञानिकों ने, वैज्ञानिकों ने ये चीज़ की पुष्टि भी की है, सिद्ध भी किया है कि व्यक्ति पर्यावरण जैसे पर्यावरण में रहता है वो उसी तरीके से बनता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी तो हो गया, मतलब यहाँ पर हमारा ये जो है वो अवधारणा आ जाएगी, हमें नहीं वाली पूछा गया, ये भी आ जाएगी। ऑप्शन नंबर सी, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन को पाठ्यक्रम में शामिल करके फलस्वरूप करने के फलस्वरूप ही बालक भविष्य में पर्यावरण विशेषज्ञ बनकर इस क्षेत्र में रोजगार प्राप्त कर सकेंगे। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि बालक जो है वो पर्यावरण के क्षेत्र में ही विशेषज्ञ बनकर रोजगार प्राप्त कर सकेगा, बहुत सारी चीज़ें हैं तो उनसे भी वो रोजगार प्राप्त कर सकता है, ठीक है। तो ये वाली अवधारणा जो है वो हमारी नहीं है, फिर भी हम ऑप्शन नंबर डी की भी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो पर्यावरण शिक्षा औपचारिक एवं अनौपचारिक दोनों ही प्रकार से चले आ, चले नहीं चाहिए, मतलब कि क्या है, क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, दोनों ही प्रकार से चलनी चाहिए, ठीक है। चले नहीं चाहिए नहीं है यहाँ पर, चलनी चाहिए है, ठीक है। क्या है फ्रेंड्स, चलनी चलनी चाहिए और इसकी शुरुआत प्राथमिक स्तर पर ही होनी चाहिए। बिल्कुल सही बात है। जो पर्यावरण अध्ययन है वो औपचारिक और अनौपचारिक दोनों ही रूप से, मतलब बच्चा स्कूल में जाकर भी सीखे और अपने वातावरण से भी सीखे, तो ये औपचारिक और अनौपचारिक दोनों ही प्रकार से चलना चाहिए। ठीक है, तो ये भी अवधारणा सही है, ये भी अवधारणा सही है और ये भी अवधारणा सही है, परंतु हमें पूछा गया है एक अवधारणा नहीं है, तो हमारी ये जो है वो हमारी अवधारणा नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आंसर जो आएगा वो आ जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है बट ऐसे ही क्वेश्चन पेडागॉजी के आते हैं। ठीक है, अब बात करें हम अगले प्रश्न की, तो ये हमारा प्रश्न नंबर दो। ठीक है, प्राथमिक स्तर की अच्छी ईवीएस पाठ्यचर्या में शामिल होना चाहिए, मतलब अच्छी पर्यावरण की पाठ्यचर्या में शामिल होना चाहिए। क्या शामिल होना चाहिए ये हमको बताना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर एक की अगर बात करें हम तो पाठ के अंत में अधिक अभ्यास प्रश्न सम्मिलित करना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी, अपने आसपास को खोजने के अवसर प्रदान करना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी, संकल्पनाओं की विस्तृत व्याख्या पर अधिक एकाग्रता। ऑप्शन नंबर डी, पाठक यथार्थ की परिभाषा पर अधिक बल देना चाहिए। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें तो क्या शामिल होना चाहिए, ठीक है, और क्या शामिल नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम पूरे ऑप्शन को फिर से एक बार अच्छे से पढ़ लेते हैं। ठीक है, पाठ के अंत में अधिक से अधिक अभ्यास प्रश्न सम्मिलित करना चाहिए, ज़रूरी नहीं है। ठीक है, अधिक से अधिक अभ्यास प्रश्न हो ये ज़रूरी नहीं है। ठीक है, मतलब ये शामिल नहीं होना चाहिए। अपने आसपास को खोजने के अवसर प्रदान करना चाहिए। हाँ, ये बिल्कुल ज़रूरी है कि हम बच्चों को इस तरीके से पढ़ाएं कि उन्हें अपने आसपास के जो अवसर है, मतलब आसपास को खोजने के अवसर देना चाहिए। संकल्पनाओं की विस्तृत व्याख्या पर अधिक एकाग्रता बिल्कुल गलत बात है, ये हम बहुत अधिक व्याख्या पर अधिक एकाग्रता नहीं करेंगे और पाठक की जो परिभाषा है उन पर अधिक बल भी नहीं देंगे। मतलब अगर बात करें हम यहाँ पर क्या शामिल होना चाहिए तो पर्यावरण के अंतर्गत ये चीज़ शामिल होना चाहिए। अपने आसपास को खोजने के पूरे पूरे अवसर हमें बच्चों को देना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये है हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन। ओके, प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की पढ़ाई का एक प्रमुख उद्देश्य है। जो प्राथमिक स्तर है, प्राइमरी लेवल है, उस पर जो ईवीएस की पढ़ाई है उसका प्रमुख उद्देश्य हमको बताना है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए की अगर बात करें, विषय की मूल संकल्पनाओं की गहन समझ विकसित करना, क्या ये उसका मूल उद्देश्य है? विषय की मूल संकल्पनाओं की गहन समझ विकसित करना। ऑप्शन नंबर बी, अगले स्तर पर अध्ययन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना। उद्देश्य पूछा गया है, ठीक है, प्रमुख उद्देश्य पूछा गया है। विषय की जो मूल संकल्पनाएं हैं उस पर गहन समझ विकसित करना ये उद्देश्य है, या अगले स्तर पर अध्ययन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना ये वाला उद्देश्य है पर्यावरण अध्ययन का प्राथमिक स्तर पर। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी, कक्षा की पढ़ाई को शिक्षार्थी के विद्यालय से विद्यालय के बाहर जीवन से संबंधित करने में सहायता करना। ठीक है, और ऑप्शन नंबर डी, स्वतंत्र रूप से हस्तक्षेप क्रियाकलापों को करने का कौशल अर्जित करना, ठीक है। हस्तक्षेप की जगह पर कुछ और भी वर्ड है, यानी कि हाथ से की जाने वाली क्रियाएं, हस्तसिद्ध है, सॉरी यहाँ पर हस्तक्षेप जो है वो थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक मिस्टेक हो गया है। हस्त सिद्ध यानी कि हाथ से की जाने वाली क्रियाओं पर अत्यधिक कौशल अर्जित करना, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम प्रमुख उद्देश्य की बात करें तो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव जो उद्देश्य है वो है हमारा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, क्योंकि कक्षा की पढ़ाई को शिक्षार्थी के विद्यालय से बाहर के जीवन से संबंधित करने में हमें सहायता करना है। ये पर्यावरण अध्ययन का क्या है, प्राथमिक स्तर पर मुख्य उद्देश्य है, ठीक है फ्रेंड्स। अब बात करेंगे हम अगले प्रश्न की। तो ये है हमारा प्रश्न नंबर चार, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मतलब ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं। प्राथमिक स्तर की ईवीएस पाठ्य पुस्तकों में कविताएँ और कहानियाँ सम्मिलित करने का क्या कारण है? आप लोगों ने देखा होगा, अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ी होगी तो आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा कि प्राथमिक स्तर पर प्राइमरी लेवल की जो बुक्स हैं उसमें क्या बहुत सारी कविताएँ दी हुई है, बहुत सारी कहानियाँ दी हुई है। तो भाई इसका क्या कारण है, क्यों दी हुई है, ठीक है, तो वो हमको बताना है। ऑप्शन नंबर ए, विद्यार्थियों में साहित्यिक रुचि का विकास करना। प्राइमरी लेवल की बात हो रही है तो साहित्य में रुचि विकसित करना तो ये उद्देश्य नहीं होगा, ये कारण भी नहीं होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी, विषय के अधिगम में आमोद प्रमोद करना या विषय को सीखने के लिए मतलब आमोद प्रमोद यानी कि बहुत कहना चाहिए फन टाइप का वो करना है कारण। Option number B sorry C, मूल संकल्पनाओं के अधिगम में वृद्धि करना। ऑप्शन नंबर डी, विषय वस्तु को प्रस्तुत करने की नित्य चार्य और एक रास्ता में परिवर्तन करना, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या होगा, जैसे विषय वस्तु को प्रस्तुत करने की नित्यचर्या और एक रास्ता जो होती है उसमें हम परिवर्तन कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि अगर बात करें कोई भी लेसन चल रहा है, हम उसे एक ही एक तरीके से पढ़ा रहे हैं तो हम उसे थोड़ा कथा कहानी के हिसाब से भी पढ़ा सकते हैं। कविता मतलब बहुत लयबद्ध तरीके से कविता को गाकर बच्चों का मनोरंजन भी कर सकते हैं और बच्चे बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे भी। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, आंसर आ जाएगा। अब प्रश्न नंबर पाँच की अगर बात करते हैं, ईवीएस खालिस्तान संक्षेपण अर्थ में प्रयुक्त होता है, ठीक है। मतलब ईवीएस जो है, ईवीएस ईवीएस हम हमेशा environment के लिए लिखते हैं। तो हम बात करते हैं कि भाई ईवीएस क्यों लिखा जाता है, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म किसका है ये, ठीक है। तो environmental skills, environmental science, environmental sources and environmental studies. तो हमें बताना है कि एनवायरमेंटल जो ईवीएस है उसका लॉन्ग फॉर्म जो है वो एनवायरमेंटल स्टडीज़ है, ठीक है। एनवायरमेंटल स्टडीज़ क्या है, ईवीएस का लॉन्ग फॉर्म है, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है बट कभी-कभी हमें ये नहीं आता है, ठीक है।
प्रश्न नंबर छः, गांधी जी द्वारा बेसिक शिक्षा बेसिक शिक्षा आंदोलन है, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर दोलन लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये साइंस वाला दोलन ना रह के ये सामाजिक विज्ञान वाला क्या है हमारा आंदोलन है, ठीक है। तो गांधी जी द्वारा बेसिक शिक्षा आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था, ठीक है, इसके पहले वाले और इसका पहले वाला जो मेरा वीडियो मतलब लेक्चर था उसमें मैंने बताया था कि बेसिक शिक्षा के प्रणेता कौन है, हमारे गांधी जी है, ठीक है। तो गांधी जी द्वारा बेसिक शिक्षा आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था वो हमको बताना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए सन 1920 में, फ्रेंड्स यहाँ पर 1920 है, ठीक है, यहाँ पर एक टाइप नहीं हुआ है, 1920 में। ऑप्शन नंबर बी 1930 में, ऑप्शन नंबर डी 1937 में, ऑप्शन नंबर डी 1942 में, ठीक है। अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर सही आंसर हमारा सन 1937 में, ठीक है। कब प्रारंभ किया गया था, 1937 में, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हो गया हमारा आंसर। अब बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। ये हमारा प्रश्न नंबर सात, राष्ट्रीय शिक्षा नीति देश में कब लागू हुई, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर ए वर्ष 1980 में, ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ छियासी में, ऑप्शन नंबर सी वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में, ऑप्शन नंबर डी 2002 में। तो फ्रेंड्स जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है वो आई थी वर्ष उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है। कब आई थी, सन वर्ष उन्नीस सौ छियासी में क्या आई थी राष्ट्रीय शिक्षा नीति, जिसे नई शिक्षा नीति भी कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम यहाँ पर अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। यह हमारा प्रश्न नंबर आठ, वर्ष 1964 में गठित राष्ट्रीय शिक्षा आयोग को किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। वर्ष 1964 में गठित राष्ट्रीय शिक्षा आयोग को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन नंबर एक कोठारी आयोग, ऑप्शन नंबर बी हंटर आयोग, ऑप्शन नंबर सी राधा कृष्णन आयोग, देन ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स ये है हमारा वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में जो गठित राष्ट्रीय शिक्षा आयोग था उसे कोठारी आयोग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। हमने इसके पहले भी इस पर डिस्कशन किया हुआ है। ओके, अब ये है हमारा प्रश्न नंबर नाइन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? कौन सा सही है पूछा गया हमें। ऑप्शन नंबर ए, पर्यावरणीय समस्याओं से निपटने के लिए प्रत्येक स्तर पर प्रशिक्षित शक्ति की आवश्यकता होती है, यानी कि पर्यावरणीय समस्याओं से हम निपटना जब जब हम निपटना चाहते हैं तो प्रत्येक स्तर पर क्या प्रशिक्षित शक्ति की आवश्यकता होती है, ज़रूरी है? नहीं, ऐसा तो कोई ज़रूरी नहीं है। ऑप्शन नंबर बी, वर्तमान समय में यह अनिवार्य हो गया है कि पर्यावरण को पोषण व संरक्षण दिया जाए, ठीक है, मतलब वर्तमान में यह अनिवार्य हो गया है कि यह मतलब वर्तमान समय में यह अनिवार्य हो गया है कि पर्यावरण को पोषण और संरक्षण दिया जाए। ये तो बिल्कुल सही बात है, ठीक है। और पर्यावरणीय समस्याओं से निपटने के लिए प्रत्येक स्तर पर प्रशिक्षित शक्ति की आवश्यकता होती है। तो फ्रेंड्स अगर यहाँ पर बात करें तो हमारा आंसर जो है वो ए और बी दोनों ही ऑप्शन हमारे क्या है, सही है, ठीक है। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो ये है हमारा प्रश्न नंबर दस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन नंबर ए, वर्ष 1977 में ईश्वर भाई पटेल की अध्यक्षता में अध्यक्षता में रिव्यू समिति गठित की गई थी। ईश्वर भाई पटेल की अध्यक्षता में रिव्यू समिति गठित की गई थी। ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति सन उन्नीस सौ छियासी में आई थी। ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों, और option number D N C F वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में आया था। ठीक है, तो हमको बताना है कि कौन सा कथन सत्य है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर बात करें हम तो यहाँ पर दिया गया है मतलब राष्ट्रीय शिक्षा नीति सन उन्नीस सौ छियासी में आई थी, ये होगी हमारी आ, सही वाला जो कथन है वो। ठीक है, और एन सी एफ वर्ष 2005 में आया था। ठीक है, और उन्नीस सौ छियासी में हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई थी फ्रेंड्स। तो हमारा आंसर जो है वो ये हो गया ऑप्शन नंबर बी। अब ये हमारा प्रश्न नंबर ग्यारह, ठीक है, इस टाइप का है ये। ओके, निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियां पर्यावरणीय शिक्षा के कार्यक्रमों के लिए सहयोग देती है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय जो एजेंसी है वो पर्यावरणीय शिक्षा कार्यक्रमों के लिए सहयोग देती है? Option number A UNESCO, option number B UNICEF, option number C विश्व बैंक, ऑप्शन नंबर फोर यूनेप। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर हम बात करेंगे तो यूनेस्को, यूनिसेफ, विश्व बैंक और यूनेप, ये तीनों ही हमने पर्यावरण के अंतर्गत पढ़े हुए हैं। तो मतलब ये चारों के चारों, मतलब चारों हमने पर्यावरण के अंतर्गत पढ़ा हुआ है। तो चारों की चारों जो एजेंसियां हैं वो चारों ही पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम के लिए अपना योगदान देती है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब अगर बात करें पर्या प्रश्न नंबर ट्वेल्व की, पर्यावरण शिक्षा से क्या लाभ है? ठीक है, पर्यावरण शिक्षा से क्या लाभ है? ऑप्शन नंबर ए, पर्यावरण के महत्व क्या महत्व का ज्ञान होगा। ऑप्शन नंबर बी, पर्यावरण प्रदूषण के कारणों की जानकारी होगी। ऑप्शन नंबर सी, पर्यावरण के प्रभाव से बचने के उपाय ज्ञात होंगे। ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल सा आंसर है, उपरोक्त सभी लाभ जो है वो पर्यावरण शिक्षा से होंगे। ओके, बात करते हैं अगले प्रश्न की। प्रश्न नंबर थर्टीन, पर्यावरण अध्ययन है पर्यावरण जो अध्ययन है, प्राकृतिक और मानव निर्मित पर्यावरण और इन दोनों के मध्य होने वाली अंतरक्रियाओं का अध्ययन। ऑप्शन नंबर बी, केवल जीव जगत पर प्रकृति का पड़ने वाला प्रभाव। ऑप्शन नंबर सी, केवल वनस्पति जगत पर पड़ने वाला प्रभाव। तो ये दोनों तो नहीं होंगे। प्राकृतिक महामारियों का अध्ययन देख लेते हैं यहाँ पर। यहाँ पर जो आंसर है वो प्राकृतिक और मानव निर्मित पर्यावरण और इन दोनों के मध्य होने वाली जो आंतरिक क्रिया है उसका अध्ययन क्या है, हमारा पर्यावरण अध्ययन। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न की। पर्यावरण शिक्षा के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, पर्यावरण के माध्यम से दी जाने वाली शिक्षा। ठीक है, ये अगर हम बात करते हैं तो थोड़ा सा इस ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा कैसा है, मतलब थोड़ा कंफ्यूजन वाला है। ठीक है, पर्या पर्यावरण शिक्षा के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? पर्यावरण के माध्यम से दी जाने वाली शिक्षा, ऑप्शन नंबर बी पर्यावरण विषय में दी जाने वाली शिक्षा और ऑप्शन नंबर डी पर्यावरण के लिए प्रदान की जाने वाली शिक्षा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। ठीक है, यहाँ पर हम थोड़ा सा इसे और अच्छे से पढ़ लेते हैं। पर्यावरण शिक्षा के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? देखिए, पर्यावरण के माध्यम से शिक्षा दी जा रही है, पर्यावरण के विषय में शिक्षा दी जा रही है और पर्यावरण के लिए शिक्षा दी जा रही है, मतलब तीनों के तीनों कथन जो है वो सही है। ठीक है, मनुष्यों के लिए मनुष्यों के द्वारा, ठीक है, की जाने वाली क्रिया है। ठीक है, मतलब कि वैसा ही यहाँ पर है, पर्यावरण के माध्यम से देंगी देंगे शिक्षा, पर्यावरण के विषय में देंगे और पर्यावरण के लिए देंगे। ठीक है, उपरोक्त सभी होगा अपना आंसर। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पर प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्न में से कौन सा पर्यावरण शिक्षा के सूत्र है, कौन से पर्यावरण के शिक्षा पर्यावरण शिक्षा के सूत्र है वो हमको बताना है। ठीक है, समग्रता का सूत्र, निरंतरता का सूत्र, परस्पर सहयोग का सूत्र। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो पर्यावरण के सूत्र है वहाँ पर आंसर आ जाएगा हमारा यह सभी, मतलब जो है ये तीनों के तीनों क्या है, पर्यावरण के सूत्र है, समग्रता का सूत्र, निरंतरता का सूत्र, परस्पर सहयोग का सूत्र। ओके, अब बात करेंगे हम अगले प्रश्न की। तो हमारा अगला जो प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर सिक्सटीन, पर्यावरण शिक्षा के निम्न किस सूत्र में व्यक्ति में विभिन्न कौशलों के विकास की बात की गई है? ठीक है, पर्यावरण शिक्षा के निम्न किस सूत्र में व्यक्ति के विभिन्न कौशलों की विकास की बात की गई है? कौन सा ऐसा सूत्र है जिसमें व्यक्ति के विभिन्न कौशलों की बात की गई है, वो हमको बताना है। ऑप्शन नंबर ए नीति निर्धारण सूत्र, ऑप्शन नंबर बी निरंतरता का सूत्र, ऑप्शन नंबर सी दक्षता का सूत्र और ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो है वो यहाँ पर पर्यावरण के किस सूत्र में व्यक्ति के विभिन्न कौशलों की बात की गई है? तो ये आ जाएगा हमारा आंसर दक्षता विकास का सूत्र, मतलब किसी कौशल में दक्ष होना, तो ये दक्षता विकास का सूत्र होगा, ठीक है। और अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर सत्रह की, ठीक है। प्रश्न नंबर सत्रह में यूनेप के अनुसार निर्धारित पर्यावरणीय शिक्षा के निम्नलिखित उद्देश्य में से कौन सा एक शामिल नहीं है, ठीक है। ये एक ऐसी एजेंसी है जो पर्यावरण संरक्षण के लिए अपना बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान देती है। यूनेप के अनुसार निर्धारित पर्यावरणीय शिक्षा के निम्नलिखित उद्देश्य में कौन सा एक कथन शामिल नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए कौशल विकास, ऑप्शन नंबर बी सहभागिता बढ़ाना, ऑप्शन नंबर सी जागरूकता उत्पन्न करना, ऑप्शन नंबर डी पर्यावरण संरक्षण पर बल देना। तो जो यूनेप का जो एक उद्देश्य है वो है कौशल विकास, मतलब शामिल नहीं है, बाकी ये तीनों क्या है, शामिल है और ये शामिल नहीं है, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, कौशल विकास यूनेप के अनुसार निर्धारित पर्यावरणीय शिक्षा के उद्देश्य में शामिल नहीं है। ओके, अब ये है हमारा प्रश्न नंबर अठारह, निम्न में से कौन सा पर्यावरणीय शिक्षा का सूत्र है, ठीक है। निम्न में से कौन सा पर्यावरणीय शिक्षा का सूत्र है? ऑप्शन नंबर ए जागरूकता, ऑप्शन नंबर बी कौशलों का विकास, ऑप्शन नंबर सी सहभागिता, ऑप्शन नंबर डी अंतर्विषयता, ठीक है। पर्यावरण शिक्षा का सूत्र है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर बात करेंगे फ्रेंड्स हमारे सही आंसर की, तो देखिए जागरूकता भी है, कौशलों का विकास भी है, सहभागिता भी और अंतर्विषयता भी, ठीक है। परंतु अगर बात करेंगे अंतर्विषयता यानी कि एक विषय में बहुत सारे विषयों का होना, ठीक है, उसी में कौशल भी आ जाएगा, जागरूकता भी आ जाएगी। यहाँ पर हमारा जो 80% वाला फॉर्मूला है वो काम करेगा, ठीक है। 80% वाला जो फॉर्मूला है वो मैंने बहुत बार अपने लेक्चर में डिस्कस कर चुकी हूँ। मतलब अगर ऐसे कोई ऑप्शन हमें थोड़े सेम सेम लगते हैं तो हमें सबसे मतलब सही आंसर वो होना चाहिए जो 80% इफेक्टिव हो, ठीक है। अब ये हमारा प्रश्न नंबर 19, निम्न में से कौन पर्यावरण शिक्षा का सूत्र है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए ज्ञानार्जन का सूत्र, ऑप्शन नंबर बी समग्रता का सूत्र, ऑप्शन नंबर सी योजना निर्माण का सूत्र, ऑप्शन नंबर डी यह सभी। तो फ्रेंड्स ये पर्यावरण के जो सूत्र है वो ज्ञानार्जन का भी सूत्र होगा, समग्रता का भी होगा, योजना निर्माण का भी। तो हमारा आंसर आ जाएगा यह सभी। ओके फ्रेंड्स, क्या आ जाएगा, यह सभी। ओके, अब बात करेंगे हम हमारे सेशन के लास्ट क्वेश्चन की। निम्न में से कौन पर्यावरण शिक्षा का सूत्र नहीं है? देखिए हमने आठ सूत्र पढ़े अभी, मतलब छः से सात सूत्र पढ़ चुके हैं, उनके नाम तो एटलीस्ट पढ़ ही लिए हमने। तो अब यहाँ पर कौन सा नहीं है वो हमको बताना है। ऑप्शन नंबर ए अंतर्विषयता का सूत्र, ऑप्शन नंबर बी ज्ञानार्जन का सूत्र, ऑप्शन नंबर सी दक्षता का सूत्र, ऑप्शन नंबर डी मूल्यांकन का सूत्र। तो फ्रेंड्स जो है वो पर्यावरण शिक्षा का जो सूत्र है वो नहीं है मूल्यांकन का सूत्र, मतलब ये तीनों जो है वो पर्यावरण शिक्षा के सूत्र है। ओके फ्रेंड्स, अब तो ये हो जाएगा हमारा सही आंसर। तो यहाँ पर होता है हमारा सेशन एंड। ठीक है, अब बहुत ही जल्द हम मिलेंगे अगले सेशन में। और हमारे channel पर चाइल्ड डेवलपमेंट और पेडागोजी के भी जो लेक्चर्स है वो भी अपलोड हो रहे हैं और बहुत जल्द प्रैक्टिस सेट भी आने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप कंटिन्यू channel पर बने रहिए, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगा। ठीक है, तो अब मिलेंगे हम अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद and thank you so much.